Hey guys, hello everyone, good afternoon. कैसे हैं आप लोग? I hope कि सभी लोग बहुत ही बढ़िया रहेंगे, शानदार रहेंगे, मजेदार रहेंगे, मलाईदार रहेंगे, है कि नहीं? चलो, तो आप लोग का स्वागत करते हैं एक बहुत ही बेहतरीन सेशन में। आज अपन को पूरा खत्म करना है टेक्सोनॉमी कैटेगरी। भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिली मिस्टेक बच्चे करते हैं, हमको हर एक चैप्टर को इन डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। और मैं तुमको Biology पूरा पढ़ाऊंगा ऐसे ही जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, इरिस्पेक्टिव कि क्या है। देखो बहुत से बच्चे ना रिकॉर्डिंग से काम चलाते हैं, अब बहुत से बच्चे अब आराम कर रहे हैं, एस्टिवेशन मोड में, समर स्लीप में है। एक बार पहले मुझे ये बता दो कि मेरी आवाज आ रही है? एम आई प्रॉपरली? हाँ हाँ, हेलो गाइस हो चुका है यहाँ पर, यहाँ पे सुनाई दे रहा है मेरे को, ठीक है। चलो आ जाओ जी। सो, सभी लोग अभी धीरे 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 एकदम जल्दी जल्दी आ रहे हैं, पहले सभी को आ जाने दो। पहले अपने ना पांच दस मिनट में टेक्सोनॉमिक कैटेगरी की जो एक जनरल नॉलेज है वो खत्म करते हैं। कल मैंने क्या बताया था आप लोगों को, कल की स्टोरी को एक बार फटाक से रिवाइज कर लेते हैं। हमने ये बताया कि सर हमारे पास कितने स्पीशीज हैं, 1.7 से लेके 1.8 मिलियन स्पीशीज है। अब अगर मैं यहाँ पे नेहा को बोलता हूं कि भाई नेहा तुम्हारा एक टास्क है, तुमको मैं 100 करोड़ रुपए दूंगा, जाओ 1.7 से लेके 1.8 मिलियन स्पीशीज को तुम क्लासिफाई करो, मतलब जाओ मुझे उनके सभी का अलग अलग से कैरेक्टर लिख के दो, भाई नेहा तो वहीं पे चले जाएगी। वो बोले कि सर 100 करोड़ मत दो, धन्यवाद गुरु, हम जा रहे हैं अब, ठीक है। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या बोला कि इतने सारे स्पीशीज को स्टडी करने के लिए हमें कुछ ना कुछ तरीका निकालना पड़ेगा। तो लोगों ने क्लासिफिकेशन के बारे में बात किया। अब क्लासिफिकेशन तुम कैसे करोगे जी? सो क्लासिफिकेशन को करने के लिए आपको उनकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को स्टडी करना पड़ेगा, है ना। आपको उनके ऑब्जर्वेबल फीचर्स को स्टडी करके प्रॉपरली क्लासिफाई करना पड़ेगा जी। अब देखो क्लासिफाई करने के बाद उनको एक अलग अलग कैटेगरी में रखना पड़ेगा। अब कैटेगरी भाई बायोलॉजिस्ट लोग बोले कि भाई मेरे को जम नहीं रहा है जी, ओके यस मेरे को जम नहीं रहा, Biology वाले कह रहे हैं बड़ी कैटेगरी यार, कैटेगरी तो बड़ा खुलता हूँ, ठीक है। उन्होंने बोला कि हम Biology टर्म यूज ना, हम लोग कैटेगरी टर्म यूज ना करके हम बड़े लोग हैं ना, अपन टेक्सा यूज करेंगे, because taxa और टेक्सॉन में तो किसी को अंतर ही नहीं पता है। टीचर को पूछो तो कहता है कि प्लूरल है बस पढ़ लो, ऐसा नहीं, हर एक का एक मतलब है, हम बताएंगे आपको। तो कैटेगरी का एक टर्म पड़ गया अपना क्या, टेक्सॉन, ठीक है। अब इन्होंने क्या बताया कि हर एक ऑर्गेनिज्म का अलग अलग टेक्सॉन होगा, मतलब क्या, सॉरी टेक्सा होगा अलग अलग लेवल पे जी, ओके। और अब हम लोग क्या करने वाले हैं इस सेशन में, टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को पढ़ने वाले हैं जी, because हम लोगों ने कुछ कैरेक्टर्स बनाए हैं, है ना, हम लोगों ने कुछ कैरेक्टर्स बनाए, उस कैरेक्टर्स के हिसाब से उनको टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में अब रखने वाले हैं जी। डन है मेरे प्यारे बालकों, यस, ठीक है। चलो जी आ जाओ जी, बिगिन करें, let's start now taxonomic category. चलो एकदम पहले देसी भाषा में पढ़ते हैं, हाँ चलो, हाँ ठीक है, चलो done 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 done, चलो बिगिन करते हैं, चलो आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, चलो बिगिन करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे सर टेक्सोनॉमिक कैटेगरी के बारे में, ये किधर गया भाई, आया ही नहीं, अच्छा अभी आ गया। बेटा ये क्या होता है, what do you mean by taxonomic category? मैं दिख रहा हूं तुमको, चलो बहुत बढ़िया।
Taxonomic category के बारे में आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं जी। ओके, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी क्या होता है जी मुन्ना? तो हम लोगों ने एक प्रॉपरली एक हायरार्की बनाया हुआ है और उस हायरार्की के अंदर ही हम लोग ऑर्गेनिज्म को प्लेस करते हैं on the basis of character. So हर एक कैटेगरी को अपन ने क्या बोला था जी मुन्ना, हम लोगों ने एक टर्म यूज किया था जी, कैटेगरीज को अपन ने क्या बोला था, कैटेगरीज को अपन ने बोला था क्या, टैक्सा, ये बोला था जी। और हर एक कैटेगरी को अपन क्या बोलते हैं, हर एक कैटेगरी को अपन कहते हैं टैक्सॉन, जो कि उसके रैंक को डेजिग्नेट करता है। अब ईच कैटेगरी को अपन कहते हैं टैक्सॉन या रैंक। ये डिफरेंस क्लियर हो गया, ये डिफरेंस क्लियर हो गया बालकों। कैटेगरी को अपन ने बोल दिया क्या जी, टैक्सा बोल दिया, और हर एक कैटेगरी को अपन कहते हैं मुन्ना क्या जी, रैंक या तुम्हारा टैक्सॉन, है ना, यूनिट ऑफ classification है ये तुम्हारा। सुन लो भाई, taxon is your unit of classification, unit of classification. अब देखो ये तुम्हारा यूनिट ऑफ classification है जी। अच्छा अब बताइए हमारे पास कितने टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं, हमारे पास कितने टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं, हमारे पास कितने टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं? सो वी हैव कुल सेवन टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज, सात टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं। उसको याद करने का एक बहुत ही घिसा पीटा एक, एक कोट हम लोग पढ़ते हैं, क्या, कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट्स सिक। क्या, keep pots clean, keep pots clean और फैमिली गेट्स सिक, है ना, कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट्स सिक, ये है। चलो घिसा पिटा मेमोनिक से सभी लोग, हम लोग अपने समय से पढ़ते आ रहे हैं यही। अच्छा, इसमें जो के होता है मुन्ना, K stands for, K stands for what, K stands for kingdom, clear है। पी स्टैंड्स फॉर फाइलम और डिवीजन। अब देखो थोड़ा यहां पर अब हम बात करेंगे इसके बारे में। फाइलम ये टर्म तुम किसके लिए यूज करोगे जी मुन्ना, ओनली फॉर एनिमल, पेपर में आता है, ओके। और डिवीजन ये टर्म तुम किसके लिए यूज करोगे जी, ओनली फॉर प्लांट, क्लियर है, आ जाओ जी। अच्छा, C stand for class, O stands for order, F stands for family, और G stand for genus and S stand for species. अब यहां तक बातें क्लियर है क्या? यहां तक सभी को बातें क्लियर है? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो यार। ओके, एक सेकंड में तुम्हारा कमेंट देख लेता हूं। यहां तक बातें सभी को क्लियर है? एकदम अच्छे से बातें क्लियर है? ओके, कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट्स सिक, ठीक है। K stand for kingdom, P stand for phylum और डिवीजन। पी जो होता है उस फाइलम जो होता है वो अपन यूज करते हैं किसके लिए? एनिमल्स के लिए। एंड डिवीजन अपन यूज करते हैं किसके लिए जी? प्लांट्स के लिए जी, ठीक है। सी क्लास, क्लास के लिए क्लास, और के लिए अपन ऑर्डर, फैमिली और जीनस और स्पीशीज। अब एक पीवाईक्यूज आपके पेपर में पूछा गया है, आपके पीवाईक्यूज में एक पेपर, पेपर में पूछा गया है क्या इस पूरे टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में रियल कौन होता है जी? रियल कौन है? रियल। सो आपका स्पीशीज जो होता है ना वो रियल होता है। स्पीशीज आपका रियल और बेसिक यूनिट होता है क्लासिफिकेशन का। ओके, ये रियल और बेसिक यूनिट होता है क्लासिफिकेशन का, रियल और बेसिक यूनिट। क्लियर है? आपका स्पीशीज होता है जी। क्या ये पॉइंट क्लियर है? Okay, yes, done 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 है, सॉर्टेड। किसी को डाउट है यहां तक? यहां तक किसी को भी डाउट है? अच्छा चलो, अब अब हम लोग को इसको अरेंज करना है जी मुन्ना। अब हमको इसको अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में। Taxonomic Categories को आप लोग स्टडी करते हो, कैटेगरीज को जब आप स्टडी करोगे कैसे आप अरेंज करोगे जिसको हमको अरेंज करना है सर इसको असेंडिंग ऑर्डर में। असेंडिंग ऑर्डर में मतलब सबसे नीचे कौन होगा जी? सबसे नीचे तुम्हारे पास कौन होगा जी? आपका होगा स्पीशीज, ठीक है। सबसे नीचे कौन होगा जी आपके पास? आपका होगा स्पीशीज। टेक्सा और टेक्सॉन सेम होते हैं क्या? नहीं, मैंने आपको अभी सिफा बताया ना। ओके, हमारे पास टेक्सा क्या होता है? कैटेगरी होता है जी, और हर एक कैटेगरी को अपन टेक्सॉन कहते हैं, ईच कैटेगरी को जी। ओके, यस, चलिए आइए। तो सबसे पहले मेरा स्पीशीज आएगा, उसके बाद हमारे पास कौन आएगा जी? जीनस। उसके बाद हमारे पास कौन आएगा जी? फैमिली। उसके बाद कौन आएगा हमारे पास? ऑर्डर। ओके, ऑर्डर आ गया। उसके बाद क्लास, उसके बाद फाइलम। एक मिनट रुक जाओ बच्चों, ये क्या हो गया भाई?
एक सेकंड रुक जाओ, थोड़ा इसको नीचे कर लेते हैं। ओके, फाइलम, उसके बाद हमारे पास आएगा किंगडम। क्लियर है? फाइलम और डिवीजन तुम लोग दोनों बोल सकते हो जी। डिवीजन अपन प्लांट्स के लिए यूज करते हैं। अच्छा, अब यहां से सवाल क्या आता है जी मुन्ना, जब तुम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करोगे तो कॉमन कैरेक्टर्स क्या होंगे जी मुन्ना? जब आप, आप असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हो सो कॉमन कैरेक्टर्स क्या होंगे जी? Common characters decreases, common characters आपका डिक्रीज हो जाएगा जी। लेकिन जनरल कैरेक्टर क्या होगा? जितने भी जनरल कैरेक्टर्स होंगे वो आपके इंक्रीज करेंगे। ये आपका असर्शन रीजन में सवाल पूछा जा चुका है एम्स में, बहुत पुराने एम्स के पेपर में, कि टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में कॉमन कैरेक्टर्स असेंडिंग ऑर्डर में डिक्रीज होते हैं, इंक्रीज होते हैं। कॉमन कैरेक्टर डिक्रीज होंगे, इसका मतलब क्या होगा कि स्पीशीज लेवल पे कैरेक्टर ज्यादा होंगे, यहां पर मोर कैरेक्टर होगा, मोर कॉमन कैरेक्टर, ठीक है, और किंगडम लेवल पे लेस होगा जी, बहुत ही कम होता है। क्लियर है बात है? ठीक है, अब सिंपल सी बात है, अब क्या क्लासिफिकेशन आसान होगा? है, अगर अपन कॉमन कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पर अगर क्लासिफिकेशन करेंगे तो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा जी। मतलब जब आप असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर रहे हो सो क्लासिफिकेशन जो है तुम्हारे पास वो डिफिकल्ट होता चला जा रहा है जी। डिफिकल्टी इन क्लासिफिकेशन इंक्रीजेस। क्या यहां तक बातें क्लियर है? क्या यहां तक बातें क्लियर है सभी को? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताना, क्या यहां तक बातें सभी को क्लियर है? यस। अच्छा, एक बात मैं तुमको और पूछता हूं यार, एक बात तुमको ना बहुत और एक मैं पूछता हूं, यहां से एक और एक सवाल आपका पूछा गया है आ, शायद जिपमर के पेपर में। हमने क्या बताया मुन्ना जी, डॉग क्या होता है जी? डॉग एक टेक्सा होता है जी। वीट क्या है? टेक्सा है। क्या क्लास भी एक टेक्सा है? बताओ यार, क्लास भी एक टेक्सा है, क्या जीनस भी एक टेक्सा है, क्या स्पीशीज भी एक टेक्सा है? तो बोलोगे हाँ सर। अच्छा, लेकिन जीनस और टेक्सा के साथ साथ टेक्सोनॉमिक कैटेगरी भी है, because we have only 7 taxonomic categories. तो जीनस तुम्हारा टेक्सा भी है और टेक्सोनॉमिक कैटेगरी भी है। तो मैं ये बात कह सकता हूं क्या कि all the taxonomic category is having a taxa, but all taxa are not taxonomic category. ये एम्स का सवाल है। मेरे सवाल को वापस से सुनना। हमने क्या बोला कि डॉग भी एक टेक्सा होता है, एक कैटेगरी होता है, मैमल भी एक टेक्सा है, कैटेगरी है, ठीक है, और वीट भी एक टेक्सा है। लेकिन क्या वो लोग टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है? नहीं सर, नहीं सर, ओके ठीक है, यस।
वो लोग टेक्सोनॉमिक कैटेगरी नहीं है, टेक्सोनॉमिक कैटेगरी नहीं है। टेक्सोनॉमिक कैटेगरी कितना है हमारे पास? सात है। कौन कौन से? Species, genus, family, order, class, phylum, division और किंगडम, है ना। लेकिन जीनस तुम्हारा टेक्सा भी होता है। So all taxonomic categories are taxa, but all taxas are not taxonomic category. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होनी चाहिए जी। क्लियर है पॉइंट? क्या ये पॉइंट क्लियर है सभी को? Yes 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 yes, ठीक है। थोड़ा सा यार पुश करते हैं यार क्लास को, बच्चे आए क्यों नहीं अभी तक? रुको मैं थोड़ा सा ना पिन कर देता हूं, सब रिजल्ट का वेट कर रहे हैं यार। हाँ चलो आ जाओ जी, बिगिन करें एनसीईआरटी की रीडिंग। चलो अब यहां से आपको सारी आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। आइए पढ़ते हैं। देखो टेक्सोनॉमिक कैटेगरी, हमारे पास कुल सेवन टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है, सेवन टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है हमारे पास, कुल सात टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज है, उसके बारे में आप अपना बात करने वाले हैं। सुनिए अब, क्या क्लासिफिकेशन एक सिंगल स्टेप प्रोसेस है? क्या तुम लोग फटाक से, हमने हमने क्या बोला कि इतने सारे ऑर्गेनिज्म को अगर स्टडी करना है हमें क्लासिफिकेशन करना पड़ेगा, क्लासिफिकेशन करना पड़ेगा। लेकिन क्लासिफिकेशन जो होता है मेरे प्यारे बालकों, वो सिंगल स्टेप नहीं है, ये सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं होता है। ओके ठीक है, हम्म, तो क्लासिफिकेशन आपका is not a single step process but involve the hierarchy of step in which each step represent a rank और कैटेगरी। समझे समझे? हर एक स्टेप जो है, अब जो क्लासिफिकेशन एक सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, एक बहुत सारी कैटेगरीज, बहुत सारी आपको हायरार्की लगती है। अब हर एक हायरार्की क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपके रैंक को या कैटेगरी को आपके रिप्रेजेंट कर रहा है जी, ठीक है। अब देखो, since since the category is a part of overall taxonomic arrangement, hence it is called taxonomic category. यहीं पर बात बोला गया है बेटा, यहीं पर वो बात बोला गया है। क्या कैटेगरी को अपन टेक्सा भी कहते हैं? क्या बेटा मैं ये कह सकता हूं भाई कैटेगरी को अपन टेक्सा भी बोले पीछे? So all the taxas are the part of taxonomic category क्या? ना ना ना, सारे देखो, सारे के सारे जो टेक्सास होंगे वो सारे के सारे तुम्हारे टेक्सोनॉमिक कैटेगरी नहीं होंगे, बट सारे के सारे टेक्सोनॉमिक कैटेगरी तुम्हारे टेक्सा होंगे। All taxonomic category is a taxa, but all taxa is not a taxonomic category. Clear है? अच्छे से, अच्छे से, हाँ जी, प्रॉपरली बोलो एक बारी कमेंट सेक्शन में। हम्म, क्लियर है? चलो आगे की ओर बढ़ते हैं जी। अब देखो, all category together constitute the taxonomic hierarchy. सारे के सारे कैटेगरीज मिलकर तुम्हारे पास क्या बनाते हैं जी? टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज बनाते हैं। चलो अब ईच कैटेगरी, अब हर एक कैटेगरी को अपन क्या बोलेंगे? हर एक टेक्सा को अपन क्या बोलेंगे? टेक्सॉन।
ठीक है, अब each category is referred to as a unit of classification, in fact represent a rank and it is commonly termed as taxon. Category को अपन बोलते हैं टेक्सा, और हर एक, हर एक कैटेगरी को अपन, each category is known as what, rank, या तो यूनिट ऑफ classification या तुम उसको टेक्सॉन बोल सकते हो जी। ठीक है, तो यहां पर है ना इस लाइन को लिख लीजिए, बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जी। क्या? All taxonomic category are can be taxa, can be taxa, but all taxa cannot be taxonomic category. क्या ये बातें क्लियर है? क्या ये बातें क्लियर है सभी को? भाई ये लाइन एम्स में पूछा गया था, लाइन बहुत पुराना एम्स का पेपर जब मैं आज रिव्यू कर रहा था, हम लोग नहीं आज तुमसे डिस्कस करते हैं जी। क्लियर है? आ जाओ जी। ये टेक्सोन और टेक्सा का बात क्लियर है? टेक्सा का मतलब होता है क्या? टेक्सा का मतलब होता है क्या? कैटेगरी। और हर एक कैटेगरी को अपन क्या बोलेंगे जी मुन्ना? टेक्सॉन कहेंगे, जो कि रैंक होता है। टेक्सॉन तुम्हारा यूनिट ऑफ classification भी होता है जी। डन बा? ठीक बा, चलो आगे बढ़ते हैं। सुनो, अब taxonomic category and hierarchy can be illustrated by an example. अब देखो यहां पे एक एग्जांपल लिया है, टैक्सोनॉमिक हायरार्की के एग्जांपल को समझाया गया है। अब देखो बेटा, जितने भी इंसेक्ट होते हैं, कल मैंने आपको बताया था कि इंसेक्ट क्या होता है, जिनके पास छह पैर होते हैं। अब आप बोलोगे सर छह पैर कहां से बोल दिया आपने, हमको तो पढ़ाया ही नहीं है ये चीज, हमको तो ये चीज पढ़ाया नहीं है। तुम्हारी एनसीईआरटी कहती है कि three pair of joint appendages, three pair का मतलब हो गया क्या? छह पैर, पेयर बोल दिया है ना, ध्यान रखना। अब insect is a represent a group of organism sharing a common feature like three pair of joint legs. एक एक क्वेश्चन है मुन्ना नीट का, पहले भी आ चुका है जी। इंसेक्ट में कॉमन फीचर कौन सा होता है जी मुन्ना? इंसेक्ट में कॉमन फीचर कौन सा है? इंसेक्ट का कॉमन फीचर कौन सा होता है इंसेक्ट के अंदर? कॉमन फीचर कौन सा होता है इंसेक्ट में? तो इंसेक्ट में कॉमन फीचर होता है थ्री पेयर ऑफ लेग्स। इसका मतलब टोटल छह पैर आपको मिलेंगे जी। ओके ठीक है, क्वेश्चन की नहीं आते, नहीं नहीं आते हैं, आते हैं, इससे इस चैप्टर से आते हैं क्वेश्चन, ऐसा तुम डिमोरलाइज मत करो इस चैप्टर को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। It means that, it means that insect are the recognizable concrete object which can be classified and thus were given a rank or category. इसका मतलब क्या है कि तुमको जिस भी जानवर में थ्री पेयर ऑफ लेग्स देखने को मिलेगा, उठा उठा के इंसेक्ट में डालते जाओ।
तो कुछ कॉन्क्रीट हम लोग को एक कैटेगरी मिल गया, एक कॉन्क्रीट कैरेक्टर्स मिल गए क्या, कि जिनके पास जिस भी ऑर्गेनिज्म में छह पैर के पैर हो, सॉरी छह पैर होंगे, तुम उसको उठा के इंसेक्ट में डाल दो, ठीक बा, क्लियर है? आ जाओ जी, अब सुनो, can you can you can you name other such group of organism और ऑफ ऑर्गेनिज्म है क्या? अब इतना मत ध्यान दो, बहुत सारा है अगर अपन निकालने जाएंगे, जैसे कि मैमल्स को देख लो, जिनके पास भी एक्सटर्नल ईयर रहेगा, पिना रहेगा और बॉडी में हेयर्स रहेंगे और मेमोरी ग्लैंड रहेंगे, तुम उठा उठा के मैमल्स में फेंकोगे, करोगे तो और एग्जांपल पूछा है, सुनो, remember remember group, जितने भी ग्रुप है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैटेगरी को। जितने भी ग्रुप्स हैं वो तुम्हारे कैटेगरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जी। And category is further denotes a rank, और कैटेगरी क्या डिनोट कर रहा है, आपके रैंक को डिनोट कर रहा है, है ना। जैसे कि कैटेगरी होगा, पुलिस के कैटेगरी है तो पुलिस के कैटेगरी में कुछ रैंक्स होंगे। कल मैंने आपको एग्जांपल दिया था, वही बात है यहां पे। चलो अब ईच रैंक और taxon in fact represent the unit of classification, वही बात है, रिपीट कर दिया क्या कि हर एक रैंक जो होता है ना वो यूनिट ऑफ classification है। इसका मतलब क्या है कि जब मैंने देखा कि मेरे आ, पुलिस की वर्दी पे दो स्टार है, तो तुमने क्या बोल दिया कि सर मॉर्फोलॉजी को देख के लग रहा है कि सर आप एसआई हो, सब इंस्पेक्टर हो। तीन स्टार है, सर आप इंस्पेक्टर हो, है कि नहीं, है कि नहीं, बातें क्लियर है। सो कॉमन कैरेक्टर के बेसिस पे आपने क्लासिफिकेशन कर दिया कैटेगरी के अंदर भी, ठीक है। चलो जी, this taxonomic group और categories are distinct biological entities and not merely a morphological aggregates. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। अच्छा, अब ये सारी की सारी तुम्हारी बायोलॉजिकल एंटिटीज हैं क्या? छह छह पैर हो गए, स्किन पे अपना हेयर्स होना, कान होना, मेमोरी ग्लैंड होना, ये सारी बायोलॉजिकल एंटिटीज हैं, है ना। ये पूरा का पूरा आपके मॉर्फोलॉजी पर ही अपन डिपेंडेंट नहीं है, आपको इंटरनल और एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी दोनों लेना होता है। क्लियर है क्या ये बात है सभी को क्लियर है यहां तक अच्छे से? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, हर एक कैटेगरी को अपन क्या बोलेंगे, हर एक कैटेगरी को, हर एक कैटेगरी को अपन कहेंगे टेक्सॉन। कैटेगरी को क्या कहते हैं अपन, टेक्सा कहते हैं जी, ठीक है। चलो जी, अब taxonomical studies of all known organisms have led to the development of the common categories. अब ध्यान देना यहां पर, ये कुछ कॉमन कैटेगरी है, ये कुछ कॉमन Taxonomic Categories हैं। कौन कौन सी? एक है फाइलम, किंगडम है, फाइलम और डिवीजन। अब देखो फाइलम ये टर्म अपन कब यूज करते हैं, जब हम बात करेंगे सर एनिमल के बारे में। डिवीजन ये टर्म कब यूज करेंगे, जब हम बात करेंगे सर प्लांट्स के बारे में।
क्लियर है? पॉइंट क्लियर? चलो आ जाओ। तुम्हारी एनसीईआरटी कह रही है यहाँ पर फॉर प्लांट्स, क्लास है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस और स्पीशीज है। ये सारे के सारे क्या है? कॉमन कैटेगरीज है क्या बाबू? ये सारे के सारे तुम्हारे कॉमन कैटेगरीज होते हैं जी। सुनो जी, अब all organism, all organisms including those in the plant and animal kingdom have a species as the lowest category. बेटा अगर आप एनिमल किंगडम के बारे में बात करो या प्लांट किंगडम के बारे में बात करो, sir taxa and taxonomic category वाला लाइन को समझ नहीं आया, समझ आया, अच्छा ठीक है बता देते हैं कौन सा टेक्सा और टेक्सोनॉमिक कैटेगरी वाला लाइन किधर। अरे यार सिंपल सी बात है, टेक्सोनॉमिक कैटेगरी क्या होता है ना, जिसके अंदर कुछ कॉमन कैरेक्टर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि हम लोगों ने ये देखा कि कुछ कॉमन कैरेक्टर के बेसिस पे कैटेगरी को बनाया जाए, उसको अपन ने बोला कि टेक्सोनॉमिक कैटेगरी। और टेक्सा का मतलब क्या होता है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, टेक्सा का मतलब होता है एक कैटेगरी, है ना। कैटेगरी को अपन बोलते हैं टेक्सा, और हर एक कैटेगरी को अपन कहते हैं टेक्सॉन, और पूरी टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को अपन टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में पढ़ते हैं जी। सिंपल, क्लियर है? चलो आइए आगे बढ़ते हैं जी। यहां तक कोई दिक्कत? यहां तक कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं। अब देखो, चाहे वो तुम्हारा प्लांट हो, चाहे वो तुम्हारा एनिमल हो, चाहे वो तुम्हारा प्लांट किंगडम हो, चाहे वो तुम्हारा एनिमल किंगडम हो, इन दोनों किंगडम में सबसे लोएस्ट कौन है मुन्ना? ओके, सबसे लोएस्ट कैटेगरी कौन सा है? वो है आपका स्पीशीज। तो स्पीशीज तुम्हारा lowest real and basic unit होता है क्लासिफिकेशन का। ये सवाल पेपर में आ सकता है, वो कौन सा टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है जो कि रियल, बेसिक और लोएस्ट कैटेगरी होता है, तो वो है तुम्हारे पास स्पीशीज। ठीक है, चलो अब now the question you may ask is how to place an organism in the various category. अब तुम सवाल पूछोगे ना सर कि कैसे सर आप ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग कैटेगरी में प्लेस करोगे, आइए देख लेते हैं जी। देखो अब बेसिक रिक्वायरमेंट किस क्या लगेगा हमको, the basic requirement is the knowledge of characters, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग मुन्ना किसी भी ऑर्गेनिज्म को किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में कब डालोगे, जब तुमको उस कैरेक्टर का नॉलेज होगा। फॉर एग्जाम्पल हेयर्स, क्या हेयर्स, एक्सटर्नल हेयर्स सभी के पास मिल रहे हैं? क्या सभी के पास मेमोरी ग्लैंड मिल रहा है? नहीं सर, कैरेक्टर के नॉलेज के बेसिस पर ही तुम उसको डिफरेंट कैटेगरीज में बैठा पाओगे जी। क्लियर है? चलो आगे की ओर बढ़ते हैं जी। Of the individual और the group of organism, This help in the identifying similarities and dissimilarities among the individuals of the same kind of organism as well as the other kind of organism. In short, हम लोग similarities और dissimilarities के बेसिस पर ऑर्गेनिज्म को डिफरेंट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में रखेंगे।
देखो अभी सारी एनसीईआरटी की लाइन है, मोटा मोटी बात पता है क्या है, कहने का मतलब ये है कि सारे ऑर्गेनिज्म को सिमिलैरिटीज और डिसिमिलैरिटीज के बेसिस पे तुम उसको अलग अलग टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में रख दोगे। क्लियर है? ठीक है, डन। चलो हम लोग एकदम आराम से पढ़ेंगे, चिल मार के पढ़ेंगे। सबसे पहला है स्पीशीज, ठीक है, स्पीशीज। अब सुनो, स्पीशीज के बारे में हम लोग क्या क्या जानते हैं जी। ये आपका लोएस्ट है, ये आपका लोएस्ट है, लोएस्ट रियल और बेसिक यूनिट होता है। क्लियर है? अच्छा, स्पीशीज इस टर्म को किसने दिया है जी? इस टर्म को किसने दिया है? स्पीशीज इस टर्म को जॉन रे ने दिया था, जॉन रे, जॉन रे। ये पेपर में सवाल आता है जी। क्लियर है? क्या ये पॉइंट क्लियर है? अच्छा, अब स्पीशीज क्या होती है? स्पीशीज का मतलब होता है वो ऑर्गेनिज्म जिनके पास फंडामेंटल सिमिलैरिटीज हैं, वो ऑर्गेनिज्म जिनके बीच में फंडामेंटल सिमिलैरिटीज है उसको अपन कहते हैं स्पीशीज, जो इंटरब्रीडिंग करके अपने तरीके दिखने वाले बच्चों को जन्म दे सकता है। तो इंटरब्रीडिंग जिसके पास जो प्रॉपर्टी होता है वो तुम्हारे स्पीशीज कहलाते हैं। अब स्पीशीज के पास से इंटरब्रीडिंग का आपके पास कैपेसिटी होता है, ठीक है, ये भी आपका पीवाईक्यू में पूछा जा चुका है। हम्म, वही है यहाँ पे क्या, taxonomic studies consider a group of individual organism with fundamental similarities as a species. Group of organism which can, यहां पे आप लोग लिखिए which can can interbreed, जो इंटरब्रीडिंग कर सकते हैं। स्पीशीज क्या होता है? Group of organism which can interbreed and उनमें कुछ फंडामेंटल सिमिलरिटीज देखने को मिलता है, उसको अपन कहते हैं स्पीशीज। क्लियर है? क्या ये बात है क्लियर है? क्या ये बातें सभी को क्लियर है? देखो एक बात और, one should one should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinctive morphological difference. अब एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात क्या है मुन्ना, स्पीशीज क्या होता है जी? Group of organism, group of organism which can interbreed and have some fundamental similarities, उसको अपन कहते हैं स्पीशीज कहते हैं जी। अब मुन्ना हम लोग एक स्पीशीज को और क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज को कैसे डिस्टिंग्विश कर पाएंगे? How we can distinguish? Based on, based on morphological differences. Morphological differences के बेसिस पर अपन इसको क्लासिफाई कर सकते हैं जी। डन है मुन्ना, पॉइंट क्लियर है? चलो आइए अब let us consider, let us consider Mangifera indica. अब देखो मैंगीफेरा इंडिका किसका साइंटिफिक नेम है? मैंगो का।
ठीक है। अब सोलेनम ट्यूबरोसम ये किसका साइंटिफिक नेम है मुन्ना? पोटैटो का। पेंथेरा लियो ये लायन का साइंटिफिक नेम है। क्लियर है? अच्छा, अब इन तीनों के अंदर जो इंडिका हो गया या जो ट्यूबरोसम हो गया, जो लियो हो गया, वो क्या इंडिकेट कर रहा है? वो क्या इंडिकेट कर रहा है? स्पीशीज। क्या सारी स्पीशीज सेम है? क्या सारी स्पीशीज सेम है? नहीं सर, सारी की सारी स्पीशीज आपकी अलग अलग है। आराम से एक लाइन को समझो, ठीक है। वही बोला गया है क्या कि ऑल द थ्री नेम्स जिसमें इंडिका, ठीक है, ट्यूबरोसम एंड लियो, ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्पेसिफिक एपिथेट को। वाइल जो मेरा पहला वर्ड है, द फर्स्ट वर्ड मैंगीफेरा, सोलेनम और पेंथेरा, वो तुम्हारा जेनेरा है क्या? मतलब जीनस, ठीक है। It represent the another higher level of taxon और कैटेगरी। नाम क्या है उसका? उसका नाम क्या है मुन्ना? जीनस। जीनस बोलो या जेनरा बोलो। बहुत आराम से ना सारी लाइन को क्लियर रखो, सारी लाइन अपनी एनसीईआरटी में ना जितनी पॉइंट्स मैं लिखा रहा हूं लिखो और याद कर लो। पूरी कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, टॉपिक ही पूरा कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है। स्पीशीज क्या है जी Munna? Group of organism which can interbreed and they have some fundamental similarities are called species, ठीक है। एक स्पीशीज को क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज से तुम कैसे अलग करोगे? Based on, based on, based on morphological difference. इन्होंने एग्जांपल दिया क्या कि पैंथेरा लियो, मैंगीफेरा इंडिका और सोलेनम ट्यूबरोसम, इसमें इंडिका, ट्यूबरोसम और लियो क्या है? ये आपका स्पीशीज है अलग अलग। वहीं पे पैंथेरा हो गया, सोलेनम हो गया और मैंगीफेरा, ये क्या है? ये है जेनेरा, जो कि एक दूसरा हायर कैटेगरी है। क्लियर है? चलो आगे की ओर बढ़ो। अब एक जीनस के पास, एक जीनस के क्या एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं? क्या एक जीनस एक से अधिक स्पीशीज कैरी कर सकता है? डेफिनेटली यस, ठीक है। तो सॉरी अगर बाहर से कुछ आवाज आ रही है तो सॉरी। चलो अब each genus may have more than one specific epithet representing a different organism. इसका मतलब क्या, सुनो। अब पैंथेरा एक जेनेरा है, पैंथेरा एक जेनेरा है मतलब एक जीनस है, लियो स्पीशीज है, पैराडस स्पीशीज है, टिग्रिस एक स्पीशीज है, लेकिन इन तीनों का कॉमन जीनस क्या है? इन तीनों का कॉमन जीनस क्या है? पैंथेरा। मतलब एक जीनस के एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं, एक जीनस के एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं, वही बात कह रही है, but having, but having morphological similarities. मतलब इसका मतलब क्या है मुन्ना कि एक जीनस के एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज।
बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन लिखी गई है यहां पर, ठीक है। मैं फिर से उस लाइन को रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे। ईच जीनस, हर एक जीनस के more than one specific epithet आपके हो सकते हैं। यहां पे एग्जांपल लिखा है, फॉर एग्जांपल देखो पेंथेरा जो है, ये तुम्हारे पास क्या है, पेंथेरा के और भी दूसरे आपके स्पेसिफिक एपिथेट होते हैं जी, जैसे कि टिग्रिस। अब सोलेनम के और भी तुम्हारे स्पेसिफिक एपिथेट हो सकते हैं, जैसे कि निग्रियम हो गया, मेलोन, मेलोनगिना, मेलोनगिना हो गया, ठीक है, ब्रिंजल, ब्रिंजल, ठीक है। अच्छा, अब ह्यूमंस जो है मुन्ना, उसका क्या है, ह्यूमंस का, ह्यूमंस का क्या है species, sapiens. Human beings belong to the species sapiens, while, while हमारा जीनस क्या है, होमो। तो साइंटिफिक नेम क्या होता है जी मुन्ना, साइंटिफिक नेम क्या होता है इंसानों का, ह्यूमन बीइंग का, होमोसेपियंस। तुम यहां पे देखियो प्रिंट किया है तभी इसको इटैलिक्स फॉर्मेट में लिखा गया है जी। क्या सभी को मजा आ गया? मैं फिर से रिपीट करूंगा, हम्म? सारी कॉन्सेप्ट को ना अपने सबकॉन्शियस माइंड में बैठा लो। स्पीशीज क्या है जी Munna, group of organism which can interbreed and they have some fundamental similarities, उसको कहते हैं स्पीशीज, ठीक है। दूसरी पॉइंट क्या है जी मुन्ना, एक स्पीशीज को दूसरे क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज से तुम कैसे डिस्टिंग्विश करोगे, कैसे अलग करोगे, based on morphology. Third point, क्या एक जीनस के एक स्पीशीज के एक जीनस के एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं क्या? डेफिनेटली यस, एक जीनस के एक से अधिक स्पीशीज हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल पैंथेरा एक जेनेरा है, ठीक है, इसके अलग अलग स्पीशीज है, टिग्रीज है, पैराडाइस है और लियो है, ठीक है। वैसे तुम्हारे पास सोलेनम, तो सोलेनम में तुम्हारा एक जीनस है, उसके अलग अलग स्पीशीज है, निग्रियम है, ट्यूबरोसम है और मेलोनगिना है, मतलब ब्रिंजल, ठीक है। ये बातें क्लियर है, ठीक है, चलो जी, ओके, क्लियर है सभी को, अच्छे से याद हो गया। चलो अब बड़े जीनस की और, जीनस की और, ठीक है। अच्छा अब बताओ मुन्ना, स्पीशीज लेवल पे कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे या कम होंगे? स्पीशीज लेवल पे कैरेक्टर ज्यादा होंगे या कम होंगे? यहां पर मोर कॉमन कैरेक्टर्स, यहां पे कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे, यहां पे सर कॉमन कैरेक्टर्स ज्यादा होते हैं, ध्यान देंगे सभी लोग, कॉमन कैरेक्टर्स आपके ज्यादा होते हैं। चलो आइए जी, क्लियर हो गया सभी को अच्छे से, अच्छे से। किसी को डाउट है एक रुपए का भी तो पूछ लो यार। देखो यार कम में पता फायदा क्या है, तुम्हारे सारे डाउट्स मैं सॉल्व कर पाऊंगा, है ना, ठीक है। चलो अब जीनस के बारे में बात करते हैं। अब जीनस क्या होता है जी Munna, genus it is a group of related species. अब तुमको सब रिलेटेड ही आएगा। इसके बाद जब तुम पढ़ोगे क्या, फैमिली पढ़ोगे तो वो तुम्हारा रिलेटेड क्या होगा, जीनस होगा। फिर उसके बाद ऑर्डर पढ़ोगे तो वो रिलेटेड तुम्हारा फैमिली होगा। क्लास पढ़ोगे वो रिलेटेड तुम्हारा ऑर्डर होगा। ये रिलेटेड वर्ड ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है अभी, ठीक है। जीनस क्या है जी Munna, it comprises a group of related species, ये ग्रुप है तुम्हारे पास रिलेटेड स्पीशीज का। अब बताओ इसका मतलब क्या, जीनस में कॉमन कैरेक्टर्स बढ़ जाएंगे कम होंगे? सर कॉमन कैरेक्टर्स कम हो जाएंगे ना, तभी तो एक जीनस के अंदर बहुत सारे स्पेसिफिक एपिथेट आ गया, है कि नहीं, है कि नहीं? तो वही बात यहां पे बोली गई है, genus comprises of related species, ठीक है, which has, which has more characters in the common in comparison to the species of other genera. कितनी बड़ी लाइन बोली, मतलब कॉमन कैरेक्टर धीरे धीरे कम हो जाएगा और जनरल कैरेक्टर बढ़ रहा है। ओके ठीक है, ओके ठीक है, चलो आ जाओ जी आगे की ओर बढ़ो। We can say that, we can say that genera are the aggregates of closely related species. क्या मैं ये कह सकता हूं जीनस कुछ नहीं बल्कि क्लोजली एग्रीगेटेड आपका स्पीशीज होता है? हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, मैं ये बात कह सकता हूं क्या? Genera are aggregates of closely related species. Genera कुछ नहीं बल्कि क्लोजली रिलेटेड आपके स्पीशीज होते हैं जी, ठीक है। चलो जी, फॉर एग्जांपल देखो इन्होंने एक एग्जांपल दिया है क्या कि पोटैटो और ब्रिंजल जो है इनके दोनों के अलग अलग स्पीशीज है। पोटैटो का स्पीशीज कौन है? ट्यूबरोसम, ब्रिंजल का मेलॉन गॉय, ठीक है, मेलॉन की। अच्छा, अब इन लोग का जो जेनेरा है लेकिन सेम है, but have both have same genus, क्या? सोलेनम। अब देखो lion Panthera leo, leopard Panthera pardus, tiger Panthera tigris, with several, with several common features, है ना, मतलब जीनस में आपका कॉमन फीचर कुछ होगा तभी लोग सेम जीनस से बिलोंग कर रहे हैं। हम्म, चलो, are all the species of the genus Panthera, है ना। अब लियो हो गया, टिग्रिस हो गया, पैराडस, ये सभी किसके जीनस है? ये सभी आपके जीनस किसके हैं? हम्म, तो ये सभी आपके जीनस हैं किसके जी? पैंथेरा के, ठीक है। आइए एक सेकंड मेरे को देना यार, अ, अ, एक second, just give me a second guys, दोगे एक सेकंड मेरे को? Just give me, give me a second.
चलो now fine, now fine, now fine, वो मेरा आईपैड का बैटरी डिस्चार्ज हो गया। ओके यस ठीक है, हाँ आ जाओ जी, ओके हाँ चलो क्लियर है पॉइंट, ओके ठीक है, चलो आ जाओ आगे की ओर बढ़ते हैं जी। तो ये जीनस क्लियर है सभी को? जीनस क्या है जी Munna? It is a related species, और जीनस में क्या होगा जी, कॉमन कैरेक्टर्स तुम्हारे और कम हो जाएंगे। मतलब स्पीशीज से जब तुम किंगडम लेवल पे जाओगे सो कॉमन कैरेक्टर्स तुम्हारे पास क्या होता है जी मुन्ना, कम हो जाएंगे और जनरल कैरेक्टर आपके बढ़ जाते हैं जी। क्लियर है पॉइंट? पॉइंट क्लियर है गाइस? ठीक है चलो देखो यहां पर तुमको फोकस करना बहुत ज्यादा यार, तुमको कोई टीचर आपको एनसीईआरटी वर्ड बाय वर्ड ऐसे नहीं पढ़ाएगा, मैं पढ़ा रहा हूं ना, नोट्स मैं भी लिखवा सकता था, नहीं लिखवा रहा हूं, मुझे पता है कि नोट्स में क्या होता है ना कि तुम्हारा टाइम पास हो जाएगा उसमें, जिसका रिक्वायर्ड नोट्स है वो उस समय लिखवाएंगे, लेकिन एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ठीक है। अब देखो जी, the genus differs from the another genus like fam Felis. अब देखो ये फेलिस क्या है तुम्हारे पास, ये भी एक जीनस है, लेकिन फेलिस में कौन बिलोंग करेगा जी ना, कैट्स। फेलिस भी एक जीनस है जिसमें आपकी बिलोंग करेगी कैट्स, ठीक है, ध्यान रखना। पैंथेरा, पैंथेरा क्या है जी, पैंथेरा, पैंथेरा भी एक जीनस है, सोलेनम भी एक जीनस है, ठीक है। चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अब फैमिली क्या होगा, कोई मुझे गेस करके बताएगा? फैमिली आर रिलेटेड जीनस, ये रिलेटेड जीनस, ये जीनस को एग्रीगेट करके आपके फैमिली बने हुए हैं। आइए कैसे देखो पढ़ो, फैमिलीज क्या होता है जी Munna, next category family has a group of related genera. आगे लाइन, कुछ नहीं, फैमिली कुछ बड़ी चीज नहीं है, ये ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनेरा होती है, ठीक है, with still less number of similarities. हमने क्या बताया, स्पीशीज लेवल पे सिमिलरिटीज ज्यादा होंगी, लेकिन जैसे आप ऊपर बढ़ोगे सिमिलरिटीज आपकी कम हो जाती है। क्लियर है? तो यहां पे सिमिलरिटीज आपकी कम हो जाएगी as compare to a genus and species. अच्छा, अब यहां पर ना एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लो ऐसे ऐसे ना, ऐसा स्टार मार्क बना लो इधर और डब्बा बना लेना, क्या कि families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive feature of the plant species. जब भी हम लोग किसी प्लांट स्पीशीज को एक पर्टिकुलर फैमिली में प्लेस करते हैं तो हम कौन सा फीचर कंसिडर करेंगे यहां पर, मॉर्फोलॉजिकल एंड रिप्रोडक्टिव फीचर। जब भी हम किसी भी प्लांट स्पीशीज को पर्टिकुलर फैमिली में रखेंगे तो इस दो फीचर को हमें लेना पड़ेगा मेरे गुरुदेव, एक है वेजिटेटिव और एक है रिप्रोडक्टिव फीचर। ठीक है सर, डब्बा बना लो इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So family is a related genera with less similarities, ठीक है। जब हम लोग किसी प्लांट स्पीशीज को किसी फैमिली में रखेंगे हमें वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर लेना पड़ेगा जी। डन है मुन्ना, क्लियर है? चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अमंग प्लांट्स फॉर एग्जाम्पल, अब हमारे पास तीन डिफरेंट जेनेरा है, आपको पता होगा तो मुन्ना, सोलेनम, डीपीएस करके याद रखो, DPS Delhi public school, okay, Solanum, Dhatura और तुम्हारे पास पेच्यूना।
डीपीएस, धतूरा, पेचुना एंड तुम्हारे सोलेनम, ये तीनों तुम्हारे जीनस हैं। डीपीएस जो है ये किस फैमिली से बिलोंग करेगी? ये बिलोंग करती है फैमिली सोलेनेशी से। ध्यान दीजिए, नीट में यही सब क्वेश्चन आता है, बाहर नहीं आएगा। तो मेरे पास पेचुनिया एक फैमिली है कि जीनस है, पेचुनिया एक मेरे पास जीनस है, सोलेनम एक जीनस है और साथ में मेरे पास धतूरा। तो डीपीएस एक फैमिली से बिलोंग करते हैं, उसका नाम है सोलेनेसी। ठीक, आगे की ओर बढ़ो। अब अमंग एनिमल्स, अगर हम लोग अब एनिमल के अंदर देखेंगे, एक जीनस था पेंथेरा, है ना। इस पेंथेरा के अंदर कौन कौन आता था जी मुन्ना? Comprising lion, tiger, leopard. इस put along with genus Felis. अब फेलिस किसका है? फेलिस किसका जीनस है? कैट का। इनको एक फैमिली में रखा गया फेलिडिए। इसके लिए भैया बिल्ली मौसी है, बिल्ली मौसी है शेर की। भाई फैमिली सेम है ना, जीनस अलग अलग है तो क्या वो भाई फैमिली तो सेम है। भाई जीनस क्या है? कैट का जीनस है फेलिस, लेकिन फैमिली है फेलिडिया। लायन का जीनस क्या है? पेंथेरा, लेकिन फैमिली है फेलिडिए। मजा आ गया? आराम से पढ़ो, चिल मार के एक एक लाइन पढ़ो, एकदम बैठा लो दिमाग में। तो कैट और लायन और टाइगर और लेपर्ड किस फैमिली से बिलोंग करते हैं मुन्ना? फेलिडिए। चलो जी, similarly if you observe the feature of cat and dog you will find some similarities. Common सी बात है ना कि कुत्ते और बिल्ली को अगर आप देखोगे तो कुछ सिमिलरिटीज होगा। मतलब क्या सेम फैमिली में रखोगे कुत्ते और बिल्ली को, खा जाएंगे एक दूसरे को ये लोग? नहीं सर, हमको कुत्तों और बिल्ली को अलग अलग फैमिली में रखना पड़ेगा। तो कुत्ते को रखा जाता है फैमिली कैनिडिए में और बिल्ली है फैमिली फेलिडिए में। मजा आ गई है? चलो भाई बोला गया जी। And some differences as well, कुछ सिमिलरिटीज है कुत्तों और बिल्ली में और कुछ डिफरेंसेस हैं। देखो, they are separated into a two different families. Felidae, Felidae में तुम, ये तुम्हारी कैट की फैमिली है, जो फेलिडिए है ना ये तुम्हारी कैट की फैमिली है। और कैनिडिए तुम्हारे किसकी फैमिली है जी मुन्ना? डॉग की फैमिली है। सभी को याद हो गया? Families are what? Related genera with less similarities. जब भी हम किसी भी प्लांट स्पीशीज को पर्टिकुलर फैमिली में प्लेस करेंगे, कितने फीचर्स को देखेंगे? दो फीचर्स को। कौन कौन सा वो दो फीचर्स है बेटा? एक है वेजिटेटिव और एक है रिप्रोडक्टिव फीचर है जी। मजा आ गया? ठीक है। अब फैमिली सोलेनेसी से कितने जीनस बिलोंग करते हैं? डीपीएस, धतुरा, पेचुनिया एंड सोलेनम। ठीक है। जीनस पेंथेरा और जीनस फेलिस किस फैमिली से बिलोंग करती है? फेलिडिए। डॉग किस फैमिली से बिलोंग करते हैं? कैनिडिए। यहीं पे याद करो, घर के लिए मैं नहीं रखूंगा कि घर पे याद करोगे, घर पे कुछ नहीं होता है। ठीक है, चलो अब हम बात करेंगे सर ऑर्डर के बारे में। अब ये ऑर्डर क्या होगा बोलो? रिलेटेड, रिलेटेड फैमिली, नहीं सर क्या मजाक कर रहे हो, रिलेटेड फैमिली, ठीक है, वही लिखा है। You have seen earlier that categories like species, genus and families are based on a number of similar characteristics. बेटा जीनस, स्पीशीज और फैमिली में कुछ सिमिलैरिटीज आपको देखने को मिल रही थी। हाँ सर, कुछ तो सिमिलैरिटीज मिल रहा था देखने को। जनरली, जनरली अब ऑर्डर, अब ये ऑर्डर तुम्हारा हायर कैटेगरी है क्या? है ऑर्डर तुम्हारा हायर कैटेगरी है, yes. Order, generally order and the other higher taxonomic categories are identified based on aggregates of characters. यहां पे कैरेक्टर्स का एग्रीगेशन होगा ऑर्डर में। Order being a higher category, ये पेपर का सवाल है बाबू, ये आपका हायर कैटेगरी है ऑर्डर, ठीक है। सुनो जी, is a assemblance of families, मतलब कि ऑर्डर कैसे बनेगा? With the related families. Related families के मिलने के बाद आपका ये ऑर्डर बनेगा जी। ओके ठीक है, घर पर ही याद कर रहे हैं सर, है ना, चलो मतलब यहीं पे याद कर लो क्लास में, ठीक है, चलो क्लियर। अच्छा, अब which exhibits a few similar characters. अब बताओ, अब ऑर्डर लेवल पे कैरेक्टर्स कम होंगे कि ज्यादा होंगे? अब ऑर्डर लेवल पे कैरेक्टर्स कम होंगे कि ज्यादा होंगे? सर कम हो जाएंगे, है ना। हमने क्या बताया, स्पीशीज किंगडम की ओर जाओगे तो कैरेक्टर्स कम हो जाएंगे, भाई बोला है जी। The similar characters are less in number as compared to two different genera included in a family. Characters हमारे कम हो गए। अब देखो प्लांट में कुछ फैमिलीज है, जैसे फॉर एग्जांपल कॉन्वुलेशी, सोलेनेशी, इनको किस ऑर्डर में रखा गया? पॉलीमोनियल्स, ठीक है, बेस्ड ऑन किसके बेसिस पे? फ्लोरल कैरेक्टर के बेसिस पे। बेटा ये नीट का सवाल है, बेस्ड ऑन फ्लोरल कैरेक्टर्स। सब ये सारे एमसीक्यू जो डब्बा में बना रहा हूं ना, ये सब डब्बा बना रहा हूं ना, पेपर में तो मुंह नहीं बनना चाहिए तुम्हारा, ठीक है, ठीक है। गंदा डब्बा बन गया, I don't like it. एक मिनट रुको, ऐसे ऐसे ऐसे, हाँ अब अच्छा लग रहा है, क्लियर है। तो फैमिली सोलेनेशी, ओके, हाँ फैमिली सोलेनेसी, कॉन्वुलेसी और ये जो तुम्हारे पास है, है ना, ये दोनों फैमिलीज को किस ऑर्डर में रखा गया? पॉलीमोनियल्स में, बेस्ड ऑन फ्लोरल कैरेक्टर्स, ठीक है। चलो जी, अच्छा अब जो ऑर्डर है तुम्हारे पास, कुछ एनिमल में ऑर्डर थे, जैसे कि कार्निवोरा, एक ऑर्डर है कार्निवोरा, इसमें कौन कौन सी फैमिली आएगी? फेलिडी और कैनिडिए। कार्निवोरा में तुम्हारे पास आएंगे, कार्निवोरा ऑर्डर में आएंगे तुम्हारे पास फैमिली फेलिडी और कैनिडिए, ओके ठीक है। चलो जी, मजा आ गया, क्लियर है। अगर मैं बोलूं कि वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर्स के बेसिस पर आपने क्लासिफिकेशन क्या है, मैं किस कैटेगरी के बारे में बात कर रहा हूं, मैं किस टेक्सोनॉमिक कैटेगरी के बारे में बात करता हूं, बोलोगे सर फैमिली के बारे में। अगर मैं ये बोलूं कि सर मैंने क्लासिफिकेशन किया फ्लोरल कैरेक्टर के बेसिस पर, एक फैमिली में मैंने रखा, एक ऑर्डर में मैंने रखा है, है ना, तो फ्लोरल कैरेक्टर्स आपका ऑर्डर, ठीक है। आ जाओ, अब हम बात करेंगे सर क्लास के बारे में। अब ये क्लास क्या होता है जी?
अब ये क्लास क्या होता है जी? अब क्लास तुम्हारे पास ये हायर है क्या? अब बेटा ये ऑर्डर से भी ऊपर है, तो ये रिलेटेड क्या होगा? ऑर्डर, यस। तो category included related orders. For example अब जो ऑर्डर तुम्हारा प्रीमाटा है, अब ऑर्डर प्रीमेट्स में कौन कौन आएंगे? मंकी आएगा, गोरिल्ला आएगा और गिबॉन आएगा। इसको एक क्लास में रखा गया है मैमेलिया में, along with Carnivora that is included animals like tiger, cat और डॉग। क्लास मैमेलिया में हैज अदर ऑर्डर आल्सो। मतलब देखो मैमेलिया में तुम्हारे पास और भी बहुत सारे ऑर्डर आते हैं, इन सभी को उठा के बेटा मैमेलिया क्लास में डाल दिया गया है ना। यस, ठीक है, चलो जी क्लियर है। ऑर्डर तुम्हारा कार्निवोरा, ये भी तुम्हारा क्लास मैमेलिया में ही आएगा जी। डन, आ जाओ। अब फाइलम क्या होगा जी मुन्ना? फाइलम रिलेटेड, रिलेटेड क्लास कुछ है ही नहीं। Phylum classes comprising of animals like fishes, amphibians, reptile, bird along with mammals constitute the next higher category which is called phylum. अब देखो, अब फाइलम ये टर्म तुम किसके लिए यूज करोगे? फाइलम ये टर्म तुम किसके लिए यूज करोगे? एनिमल्स के लिए। लेकिन डिवीजन ये टर्म तुम किसके लिए यूज करोगे? डिवीजन प्लांट के लिए। अब बताओ, हम्म, अब हमारे पास एक फाइलम है कोडेटा। यहां पे एक एग्जांपल दिया फाइलम कोडेटा के बारे में। सो फाइलम कोडेटा में मैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को कब रखूंगा? जिनके पास नोटोकॉर्ड होगा, डॉर्सल होलो नर्व कॉर्ड होगा, मतलब क्या, पीछे की ओर ऊपर की ओर नर्व कॉर्ड देखने को मिले। यहां पे वही बात बोली गई है, बातें मत करो ओमकार प्लीज, ओके। चलो क्या बोली गई है? All this based on the common feature like presence of notochord. जिनके पास भी नोटोकॉर्ड है, dorsal hollow neural system are included in phylum Chordata. Clear है? फाइलम कोडेटा में तुम ऑर्गेनिज्म को क्यों और कब रखोगे? जब जिनके पास क्या है, डॉर्सल होलो नर्वस सिस्टम है, न्यूरल सिस्टम है, और दूसरा फीचर क्या है उनके पास? नोटोकॉर्ड है ना, नोटोकॉर्ड का presence. Clear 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 बा है जी। चलो आगे की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, अब प्लांट के लिए अपन क्या वर्ड यूज करेंगे? प्लांट के लिए in the case of plant classes with a similar characters are assigned to a higher category which is called division. ठीक है, अपन डिवीजन ये टर्म यूज करते हैं प्लांट के लिए। क्लियर। अब हम बात करेंगे सर किंगडम के बारे में। किंगडम क्या होगा? रिलेटेड, फाइलम और डिवीजन। खत्म खत्म। किंगडम में कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे कम होंगे? किंगडम लेवल पे कॉमन कैरेक्टर ज्यादा होंगे या कम होंगे? अरे बोल भाई, किंगडम पे कॉमन कैरेक्टर्स तुम्हारे पास कम हो जाएंगे। ठीक है, वही बात बोली गई क्या कि all the animals belonging to the various phyla are assigned to the highest category which is called kingdom Animalia in the classification system of animals. Or kingdom Plantae on the other hand is the distinctive and comprises of all the plants from the various divisions.
देख रहे हो, डिविजन्स किंगडम प्लांटिया में, फाइलम तुम्हारे पास किंगडम एनिमेलिया में। क्लियर? चलो जी, henceforth we will refer to this two group and as animal and plant kingdom. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, स्पीशीज लेवल पे कॉमन कैरेक्टर्स क्या होंगे, ज्यादा या कम? ज्यादा। किंगडम लेवल पे सर कैरेक्टर्स कम हो जाएंगे। इसका मतलब ऊपर क्लासिफिकेशन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्या जी? बहुत दिक्कत हो जाएगा जी, ठीक है। अब ये तस्वीर थोड़ा सा पढ़ना, ये तुम्हारे पेपर में आया हुआ है जी। हम्म। ये आपका असेंडिंग ऑर्डर दिया है, देख रहे हो आपका असेंडिंग ऑर्डर। देखो तो आपका स्पीशीज सबसे लोएस्ट है और हाईएस्ट आपका किंगडम है। तो स्पीशीज जीनस यहीं पे याद कर लो, स्पीशीज हो गया, जीनस हो गया, फैमिली हो गया। फैमिली के बाद तुम्हारा कौन आएगा? ऑर्डर आएगा, है ना। फैमिली देखो तरीका, अगर तुमको याद नहीं हो रहा है, है ना, हमको सर याद ही नहीं हो रहा है, कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट सिक्स, हम लोग सर देसी वाले लोग, हम लोग कैसे करें? देखो तुमको दो याद रखना है, क्या? पहला है तुम्हारा स्पीशीज, बाद में जीनस, है ना। फैमिली, फैमिली हरदम क्या देती है? ऑर्डर देती है क्या? है ऑर्डर। उसके बाद जब ऑर्डर देगी तो अपन क्लासेस के लिए भाग जाते हैं, क्लास, है ना, क्लास। क्लास के ऊपर तुम्हारे पास क्या है जी? फाइलम और डिवीजन, और उसके ऊपर क्या है जी तुम्हारे पास, आ, आ, क्या कहते हैं अपना किंगडम। क्लियर? क्लियर? डन। चलो जी, ओके। चलो, जिनको याद नहीं था उनके लिए मैंने दे, देसी तरीका बता दिया। चलो यहां पर अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्या कि taxonomic categories from the species to kingdom have been shown in the ascending order starting with the species in figure 1.1। आपने देख लिया, ठीक है। This are broad categories, है ना, ये बहुत बड़ी कैटेगरीज हैं। However, taxonomists have also developed some sub categories, जैसे कि ट्राइब हो गया, सब फैमिली हो गया, सब स्पीशीज हो गया, और भी तुम्हारे पास बहुत सारी सब कैटेगरीज होती है, लेकिन अपने को नहीं पढ़ना है, ठीक है। In this hierarchy to facilitate more sound and scientific placement of the various taxa. हम लोग को नहीं पढ़ना है, ट्राइब के बारे में नहीं पढ़ना है। एक बच्चा ने कल कमेंट में पूछा था सर, ओके हाँ, कि सर टाउटोनियम्स क्या होता है ना, मैंने बाद में देखा कमेंट। टाउटोनियम का मतलब होता है जब किसी भी ऑर्गेनिज्म का जीनस और स्पीशीज सेम होता है, जो सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स के लिए सिस्टम लागू होता है। For example gorilla gorilla, Rattus rattus, जिसमें स्पीशीज और जीनस नेम सेम होता है, उसको अपन कहते हैं टाउटोनियम। टाउटोनियम क्लियर है? डन मेरे प्यारे बालकों, ये पॉइंट क्लियर है आप लोग को, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर में क्या होगा? स्पीशीज सबसे नीचे और किंगडम सबसे ऊपर। चलो लुक एट द हायरार्की, तुम हायरार्की को देखोगे अगर 1.1 में, so can you recall the basis of arrangement? Say for example as we go higher from species to kingdom, क्या होगा? अगर मैं अगर मैं इस स्पीशीज से किंगडम की ओर जाऊंगा तो क्या होगा? क्या होगा? Common character, the number of common characteristics goes on decreasing.
है ना, नंबर ऑफ कॉमन कैरेक्टर्स तुम्हारे पास डिक्रीज हो जाएंगे जी, ठीक है। इसका मतलब क्या, लोअर द टैक्सा, जितना छोटा तुम्हारा टैक्सा होगा, more are the characteristics that members within the taxon shares. इसका मतलब क्या है, स्पीशीज लेवल पे कैरेक्टर्स ज्यादा होंगे, ठीक है। Higher the category, greater is the difficulty of the determining the relationship, है ना, मतलब क्लासिफिकेशन करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है जी to the other taxa at the same level. Hence the problem of classification becomes more complex. इसका मतलब तुम अगर किंगडम लेवल पर अगर क्लासिफिकेशन करोगे तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, है ना, उसके लिए तुमको तोड़ तोड़ के पढ़ना पड़ता है जी। क्लियर है? चलो अब यहां पर इंडिकेट, टेबल 1.1 जो है, it indicates the taxonomic categories to which some common organism like house fly, man, mango and wheat belongs. अब देखो इससे आपका मैच दी कॉलम बनता है, ठीक है। देखो आप जितने भी इंसान हैं, जितने भी आपके इंसान हैं, ओके, मैन, ये इनका बायोलॉजिकल नेम क्या होता है जी मुन्ना? होमोसेपियंस। जीनस क्या है जी? होमो है, और तुम्हारा सेपियंस क्या है जी? स्पीशीज नेम है। फैमिली हमारा होमिनिडी, ऑर्डर है प्रीमेटा, क्लास है मेमेलिया, और फाइलम क्या है जी हमारे पास? कोडाटा, ठीक है। होमिनिडिया याद रखो और प्रीमेटा याद रखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है मुन्ना, होमिनिडिया और प्रीमेटा क्लास बच्चों को याद रहता है, ठीक है। अच्छा, हाउस फ्लाई का साइंटिफिक नेम क्या है मुन्ना? Musca domestica, Musca genus name है। फैमिली है, देखो इसको याद करने का एक तरीका है, म्यूजिक दिया, म्यूजिक दिया याद करने का एक तरीका है मुन्ना, किसको? इसको, हाउस फ्लाई को। कैसे याद करो? देखो तुम्हारे पास म्यूजिक फैमिली तुम्हारे पास आ गया मस्किडिया, दिया का डी, ऑर्डर डिप्थेरिया, आई इंसेक्टा, और फाइलम तुम्हारा आर्थ्रोपोडा, ठीक है। म्यूजिक दिया, डन गाइस, पॉइंट क्लियर है बालकों? चलो जी, मैंगो का साइंटिफिक नेम है मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इसका जीनस है, फैमिली इसका एनक्रेडेशिया है, फैमिली तुम्हारा इसका ये तुमको याद करना है। और ऑर्डर क्या होगा जी तुम्हारा? सेपेंडेल्स होगा, क्लास डाइकॉट, और आपका ये एंजियोस्पर्म। और आपका लास्ट में दिया है वीट। अब ये वीट का साइंटिफिक नेम है, बच्चा अक्सर कंफ्यूज होते हैं। वीट का साइंटिफिक नेम है तुम्हारा ट्राइटिकम असाटिवम, ये पेपर में आता है जी। जीनस तुम्हारा ट्राइटिकम है, इसका फैमिली क्या होगा जी ना? पोइसे, पैसा लगता है ना फैमिली, पोइसे। और ऑर्डर है पोल्स, मोनोकॉट है ये तुम्हारे पास, ओके। इसका क्लास क्या है जी? मोनोकॉट, और ये आपका एंजियोस्पर्म है जी। क्लियर है? चलो इससे आपका पूरा का पूरा टेक्सोनॉमिक कैटेगरी खत्म हो गया। मैं एक बारी ओके रिवाइज करवा दूं, अरे नहीं समझ में आया क्या दीपा? अरे रे बाबू देखो, ये जो मस्कीडिया का जो आपका म्यूजिक है, ये तुम्हारे पास क्या हो गया, इसका फैमिली मस्कीडिया। डी का मतलब है डिप्थीरा, जो कि उसका ऑर्डर है।
आई माने इंसेक्टा, जो कि इसकी फैमिली है। सॉरी सॉरी फैमिली में क्या बोल रहा हूं यार, अ, अ, एक सेकंड रुक जाओ। इंसेक्टा क्या होगा इसका जी? क्लास, और आर्थ्रोपोडा इसका फाइलम बन जाएगा जी। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है आपको अच्छे से? यस, ये पॉइंट। चलो एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूं मुन्ना जी। सबसे पहले हमारे पास कुल कितना टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है जी? ओके ठीक है, चलो जी, एम यू एच सारांश, चलो आ जाओ, डन, बिगिन करें, रिवीजन कर लेते हैं। हमारे पास कुल सात Taxonomic Categories हैं। सबसे पहला है नीचे स्पीशीज, उसके बाद है जीनस, उसके बाद तुम्हारे पास कौन होगा? जीनस के बाद, जीनस के बाद कौन होगा जी? फैमिली होगा कि ऑर्डर? ऑर्डर होता है कि फैमिली। फैमिली, फैमिली क्या देगी? ऑर्डर देगी। किसके लिए? क्लास के लिए। और क्लास के बाद क्या होगा तुम्हारा? फाइलम और डिवीजन, और उसके बाद तुम्हारा किंगडम। क्लियर है? ठीक है, चलो जी, क्लियर है मेरे प्यारे बालकों? चलो डन। तो ऐसे पढ़ लेना। हम लोग वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर किसमें लेंगे जी? किसमें लेंगे? फैमिली में लेंगे, और फ्लोरल फीचर अपन ऑर्डर में लेते हैं जी। ओके, ऑर्डर में लेते हैं जी। डन है, डन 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 डन। चलो ध्यान देना। तो कुछ बेसिक पॉइंट्स है जिसको आप लोगों को याद रखना है। कल क्लास नहीं होगी, संडे है तो भैया कल संडे ऑफ रहता है। मंडे को तुम्हारा टेक्सोनॉमिकल एड लेके चैप्टर को अपन मंडे को खत्म कर लेंगे, ठीक है। मंडे को तुम्हारा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा जी। ओके ठीक है, चलो डन, क्लियर है। चलो, और प्लीज यार थोड़ा सा कमेंट कर दिया करो, रिकॉर्डिंग अवेलेबल होता है तो भैया तुम चौबीस पच्चीस लोग देख रहे हो तो एटलीस्ट तुम तो कमेंट कर दिया करो यार, है ना? ठीक है, कैसा लगता है क्लास। चलिए फिर मिलते हैं आपको बेटा अगले सेशंस के अंदर, ठीक है, मंडे को। अभी के लिए बस इतना ही guys, thank you thank you भाई। वीडियो लाइक मार देना, हाँ डन। कल संडे पूरा रिवाइज कर लेना आप लोग, ठीक है। चलो guys, bye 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 bye, see you, चलो जय हिंद, बाय।